अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगते हैं तो लाइक और शियर करना और हाँ कमेंट कर दुरूब बताना और ऐसी ही नई नई लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना ड्रामा की स्टार्टिंग में हम देखते हैं नैंसी यंग को जो कंपनी के डारेक्टर है और वो इतने रूड है कि आते ही के इंप्लॉई को जॉब से फायर कर देती है तब ही उसके फ्रेंड मीली वहां आती है जो उसे स्कूल रियूनियन में चलने को बोल रही थी बट हैं तो वह अपने स्कूल में थी वह तो बिल्कुल हरान थी और मिली से इस पार में पूशती है बट वह से चूप रहने का इशारा कर रही थी क्योंकि उनका चल रहा था नैंसी यंग को रगता है कि सब लोग रियूनियन के लिए यह सब नाटक कर रहे हैं और उसकी बाते स चला रहा था तो उसे भी पकड़वा देती है फिर वो टीचर का फोन उठा लेती है जो स्मार्टफोन की जगा डिब्बा था और मिटिंग के लिए फोन करने लगी थी मिटिंग का नाम सुनके सब्स्टूजन्स हस रहे थे क्योंकि जिने वह फोन करती है वह उसे पहचानत है तब ही बेल लगते ही सब्स्टूजन्स क्लास से बहार आने लगे थे वही फोन वारे लड़का अपने फ्रेंड्स को बताता है कि उसे इस लड़की ने पकरवाया था जरूर वो पगला गई है पर जावरेन जो हमारा मेल लीड है उसे गौर से देखने लगता है खुद क एंसी यंग स्कूल से भाग कर घर जाती है जहां पर वो अपनी मॉम को देखके बहुत इमोशनल हो जाती है और उसने कितने दिनों बाद मॉम के हाथों का खाना खाया था फिर वो अपनी कैट को खिलाती है और सोने की कोशिश कर रही थी क्योंकि उसे लगा कि सोने के बाद वो future में उठेगी तो वो morning में उठके देखती है कि वो अभी भी past me है फिर वो future में जाने वाली books लेने library चाहती है वहाँ उसे जावरेन देख लेता है और उसे future में जाने वाली search करता देख पगलाड समझ लेता है future में जाने के लिए Nancy Young chair से खुद को गिरा लेती है देन जावरेन वस लाइक तुम पगला गई हो गया बट नैंसियंग कहती है मैं अभी तक वापस क्यों नहीं गई कहता है तुम lucky हो जो बच गई वो कहती है और तुम कितने irritating हो फिर वो पॉप में जाने के लिए अलग-लग methods ट्राइ करती है जैसे बिचली के जटका लेने का बट उसकी मॉम उसे घर के अंदर बंद कर देती है next day वो मॉम के कपड़े शुरा कर अपनी बॉस से मिलने जाती है पर वो बॉस तो अभी कंपनी की सिर्फ डारेक्टर थी नैंजी यंग उने अपनी सारी बत बताती है क्योंकि नैंजी यंग पहले कम माक्स होने की वज़े से वो famous college में select नहीं हो पाई थी और इसलिए वो exam दुवारा नहीं देना चाहती थी उसे उसके बाद पे विश्वाश नहीं आता बट फिर भी वो उसे समझाती है कि जब तुम्हे life ने अपने past को सुधारने का मौका दिया है तो तुम्हें इस बार सही से पढ़ना चाहिए और अगर तुम famous college में जा पाई तो मैं खुद तुम्हें अपनी company में job दूँगी ये सुनकर नैंजी यंग मान जाती है और decide करती है कि वो इस पर बहुत पढ़ेगी जाओरन अपने friend जैंक के साथ basketball practice कर रहा था और यूबाई को देख सब girls उसे handsome बोल रही थी मीली नैंजी यंग को अपनी class देखने को कहती है बढ़ वो मना कर देती है क्योंकि उससे तो विश्वाश था कि वो toppers की यानि class 2 में होगी यूबाई और genius class 2 में जा रहे थे तो वो भी class 2 में जाकर बैट चाती है class 2 के teacher genius को जिसकी class में first rank आती है उसे monitor बनने कहते हैं बढ़ वो मना कर देता है तो वो rank number 2 यानि यूबाई को monitor बना देते हैं और Chen Shi जो नैंजियां के साथ पैटी थी उसे study representative बना देते हैं इधर नलाइकों का यानि class 7 के students का तो पढ़ाई से दूर दूर कोई लिना देना नहीं attendance के टाइम पे teacher नैंजियां का नाम बोलते हैं पर वो तो वहाँ थी ही नहीं तो जावरेन उसे लेने चाता है class 2 के teacher नैंजियां को बताते हैं कि उसका नाम तो class 2 में है ही नहीं बर नैंजियां को लगता है कि जरूर स्कूल वालों से कोई गलती हो गई होगी बर तबी जावरेन नैंजियां को class 7 के लिए लेने पहुंच आता है सब class 2 के बच्चे हंस रहे थे बर वो हैरान थी कि वो नलाइकों की class में कैसे आ गई class clapping से स्वागत होता है और सब उसका मजाक उड़ा रहे थे नैंजियां ने जियां को पकड़वाया था इसलिए अब उस पे चीटिंग का रोप था तो टीचर उसे पकड़के ले जाते हैं बर जियां के सारे friends नैंजियां को घेर लेते हैं और कहते हैं तुझे पता है जियां जावरेन का best friend है बट शीवास लाइक कौन है ये जावरेन वैसे भी ये बच्चे मेरा क्यों खाड़ लेंगे तो जावरेन गुसे से उसे पकड़के बहार लेके आता है वो कहती है तेरे पास एक मिनट है जो बोलना है जल्दी बोल वो कहता है एक मिनट खुद को के सच में कंपनी का डारेक्टर समश्री हो अभी मेरे साथ चलो स्कूल डारेक्टर को जा कर बताना कि तुमने जियां पर cheating का जूटा रोप लगाया है वो मना कर जाने लगी थी बट वो उसे रोक लेता है तो वो हसके कहती है तू पढ़ने पे ध्यान देने के बिचाए 24 गंटे अपने फ्रेंट्स के बारे में सोचता रहता है न और उसे दिवार पे पुश्ट करके कहती है अब ध्यान से सुन मैं स्टड़ी करने जा रही हूँ समझा वो कहता है अगर तू मब मेरे साथ नी चलोगी तो मैं तुम्हारा पढ़ना किया जीना भी मुश्किल कर दूँगा तो अच्छे से सोच लो इधर स्कूल डारेक्टर चियान को स्कूल से बाहर निकालने को बोल रही थी तब ही जावरेन नैंसी यांग को लेके वहां आ चाता है पर नैंसी यांग चियान को निर्दोश पताने के बिचाए रूल्स रेगलेशन के भाष्ण देने लगी थी स्कूल डारेक्टर को लगता है कि नैंसी यांग को कोई मेंटल स्ट्रेस होगा बट जियान कहता है जावरें, तूइसी हाला कर मेरी और बिचिती कराना चाहता था और नैंसियां को धक्का मारकर चला चाहता है बट उससे पौड गिर के तूट चाहता है डारेक्टर उन्हें पे गुस्ता करके वहाँ से चली चाहती है जावरें को गुस्ता आ रहा था बट वो कहती है, तुम साफ करोगे या मैं जावरें कहता है, मैं क्यों साफ करूँगा वो कहती है, क्या मैंने यह तोड़ा है जियान ने मुझे धक्का दिया, जो तुम्हारा फ्रेंड है कहता है अगर तुम्हारी वज़े से जियान को स्कूल से बाहर निकाला फिर देखना क्या होगा तब ही लीशोय आकर बताता है कि जियान स्कूल छोड़के जा रहा है तो वो सब उसे रोकते हैं बट वो नहीं सुनता जावरान उससे समझाता है अभी स्कूल ने तुझे बाहर निकालने का डिसाइड नहीं किया क्या पता स्कूल वाले तुझे बाहर ना निकाले पर जियान फिर भी चला जाता है नैंसी यंग जब क्लास में आती है तो देखती है कि किसी ने उसकी सीट खराब करती वो बूशती है किसने किया ये जैंक कहता है ये मैंने किया है आओ बैठो और बात करते हैं नैंसी यंग खराब वाली सीट हटा कर सही वाली सीट बाहर रखके बैठ चाती है और कहती है बच्चे मैं तुझे बता रही हूँ मैं यहां सिर्फ पढ़ने आई हूँ तो मुझे परिशान मत कर इंगलिश सर जो ये सब देख रहे थे क्लास में आते हैं बट जाउरेन नैंसी यंग को गुशते देख रहा था English sir जैंक को बोट पे लिखने को बोलते है जैसी वो बोट पे लिखने चाता है वो खुद खराब वाली seat जैंक की seat से exchange कर देते है जैंक जैसी आकर अपनी seat देखता है हरान English sir उसे बैठने को कहते है बड़ वो तो बैठी नहीं पा रहा था English sir was like आगे से यही तरह seat है तो सब हंस पढ़ते हैं एक्स पीरिट में physics sir आगे उन्हें good news देते हैं कि नैंसी यंग के कहने पे डारेक्टर ने class 7 को भी physics competition में participate करने को कहा है लीशुय कहता है ये कौँसी good news थी मुझे तो लगा जियान स्कूल में वापस आ गया यानि बच्चे तो नैंसी यंग से physics competition की वज़े से गुसा थे चैंशी जो class के student है वो जावरेन को अपने mask notes देने आती है बड़ जावरेन वास लाइक मुझे इसकी जूरत नहीं है पर चैंशी तो ये सब जावरेन की मौम की कहने पे कर रही थी जब नैंसी यंग physics सर से question पूछ रही थी तो जावरेन के friend कहते हैं ये फिर से start हो गई इसके डीले पेच कसने पढ़ेंगे तब ही एक लड़की डैलिंग नैंसीयं के सर पे पाणी डाल जाती है नैंसीयं को पता चल गये था इसलिए वो अपने बालों को उसके shirt से साफ करने लगती है वो सब हरान डैलिंग चिला पड़ती है बर नैंसीयं को पता था कि डैलिंग ये सब उससे जियान का बदला लेनी के लिए कर रही है Zauran के फ्रेंड जैंग और लीश्वाई ने नैंजी यंग की साइकल पंचर कर दी थी पर वो टीचर से हल्प मांगती है Zauran जैसे जाने लगा था टीचर उसे वास लगा आती है जैंग और लीश्वाई तो वहाँ से खिसक लेते है बद टीचर Zauran को कहती है नैंजी यंग को अपने घर पे काम है तो तुम अपनी साइकल उसे दे दो और उसके साइकल तुम रिपेर करा देना वो मना कर रहा था बद नैंजी यंग उसके साइकल लेशा आती है और Zauran was like फिर वो देखता है नैंजी यंग तो बैठी मज़े से खा रही थी तो वो उसके पास साइकर कहता है मैं तुम्हारी साइकल ठीकर आके लेके आया और तुम यहां मज़े ले रही हो वो कहती है मैं तो अपने साइकल का वेट कर रही थी तुमने मेरी साइकल पंचर की थी न तो अभी साब वराबर हो गया तो वो मूँ बनाकर अपने साइकल लेकर चला जाता है घर पे नैंसीयां को अपने खरीदे कपड़े पसंद नहीं आ रहे थे क्योंकि वो से बच्चों के कपड़े लग रहे थे इसलिए वो मॉम से नए कपड़ों के लिए पैसे मांगती है और फिर मॉम की बताई कपड़ों की सस्ती वाली शॉप पे कपड़े लेने चाती है बट एक नशेडी उसे घे लेता है और जानी नहीं दे रहा था तब युस नशेडी के बास्किट बॉल आकर लगती है जो जावरेन का काम था जावरेन के डराने पे नशेडी तो वहां से भाग जाता है पर नैंजियां कहती है तुमने उसे ऐसी जाने दिया क्या पता वो फिर किसी और को परेशान करे जावरेन उसे टक्टकी लगा के देख रहा था तो वो कहती है निशाना अच्छा था वैसे अगर तुम बास्किट बॉल के तरह थोड़ा से स्टेडी पे विध्यान दो तो तुम्हारा कुछ हो सकता है वो कहता है क्या बोल रही हो मैं स्टेडी में तुम से तो बैट रही हूँ बट वो मजाग समझ के चले चाती है नेक्स डे नैंसी यांग स्कूल यूनिफॉर्म की बचाए दूसरे कपड़े पहन के आती है इसलिए सब हहरान थे मिली क्लास सैवन के मॉनिटर है तो वो उससे अपने और जाउरेन की रैंकिंग पूछती है मिली कहती है जाउरेन तुमसे एक रैंक उपर है नेंसी यांग के तो दोत्ते उड़ गए थे और वो खाना छोड़कर पढ़ने चली चाती है डैलिंग जाउरेन को बोल रही थी कि जियान अभी तक स्कूल में वापस नहीं आ रहा तो हमें कुछ करना चाहिए स्पेशलि उस नेंसी यांग का वो कहता है स्कूल ने जियान को बाहर नहीं निकाला वो सेल्फ रिस्पेक्ट की वज़े से खुदी स्कूल में नहीं आ रहा और अहीं बात नेंसी यांग की तो उस पे किसी के प्लैन का फरकी नहीं पड़ता तुम उसके लिए प्लैन मत बनाना वरना तुम्हारा भी जैंक जैसा ही हाल हो जाएगा डैलिंग अपनी फ्रेंड जियाओ को कोई प्लैन सोचने कहती है बट उसे भी कुछ नहीं सोच रहा था तो लीशवाई कहता है नैंसी यांग तो 24 खंटे स्टड़ी के बारे में सोचती है उस पे किसी का प्लैन काम ही नहीं करता तब ही नैंसी यांग क्लास में पढ़ने आती है सिर्फ स्टड़ी के बारे में सोचती रहती है न अब देखना क्या होता है नैंसी यांग जाओरन फिजिक्स सर से कहता है मुझे अपनी सीट चेंज करनी है यहां से मुझे सभी से दिखता नहीं है मुझे वहाँ नैंसी यांग के आगे बैठना है फिजिक्स सर कहते है साफ नहीं दिखता तो जश्मा लगा लो भाने क्यों बना रहे हो वो कहता है सर जश्मा पहन के न मुझे चक्कर आ जाते है और फिर बहुत हुल्टी भी आती है नैंसी यांग कहती है सर मुझे लगता है जाओरन ये कहना चाता है कि वो मेरे आसपास बैठेगा पर मुझे ये बिल्कुल मन्सूर नहीं सर कहते हैं तुम दोनों में चल क्या रहा है स्कूल में सिरु पढ़ाई करने आते हैं समझे और नैंसी यांग तुम स्कूल यूनिफॉर्म क्यों नहीं बहन के आई पर हाते टाइम नैंसी यांग को फिजिक्स कोश्चन समझनी आ रहे थे तो वो सरसे कूछती है इसलिए सर दुबारा समझाने लगे थे बट जावरेन जान भुच कि नैंसी यांग को बोड़ पे देखने नहीं देता वो से सीधियों के बैठने को बोल रही थी सरु से बोलते हो यह देख लेते हैं और कहते हैं तुमने मुझे दुबारा समझाने को कहा था और तुम ही नहीं सुन रही हो तो नैंसी यांग नोटबुक लेकर पीछे जाके खड़ी हो जाती है बट सरु से सेल्फ क्रिटिसिजम लेटर लिखने कहते हैं जावरान तो खुश हो रहा था नैंसी यांग स्टाफ रूप में बैठी सेल्फ क्रिटिसिजम लेटर लिख रही थी तब ही यू बाई फिजिक्स कॉम्पिडिशन की बात करने आता है तो नैंसी यांग अपना मूँ छुपाने लगती है फिजिक्स सर कहते है नैंसी यांग तुमने फिजिक्स कॉम्पिडिशन के लिए कहा था जबकि तुम्हारे फिजिक्स में सिर्फ 18 मांक्स हैं मैंने तो शरम के मारे यह बात क्लास में भी नहीं बताई नैंसियंग उठके चाने लगती है बट जावरन ये सब सुन लेता है इन फैक्ट वो तो सर से जियान के स्कूल ना आने के बारे में बात करने आया था पर सर उसे अपने काम से काम रखने को कहते हैं नैंसियंग जैसे क्लास में आती है उसे पनिश्मेंट मिली थी इसे सब ख्लैप करते हैं जावरन कहता है अभी सेर्मिनी कंप्लीट नहीं हुई अभी तो तुम्हें अपना सेल्फ प्रिटीसिसम लेटर पूरी क्लास के सामने सब को पढ़के सुनाना होगा नैंसियंग कहती है अफकॉस इस जावरन की वज़े से पूरी क्लास डिस्टब होती है ये जान बूच के मेरी सीट के आगे बैठा ताकि मुझे पढ़ने न दे ये खुद को स्कूल में बहुत पॉपलर समझता है पर इसके कांड क्लास सेवन के फ्यूचर को बरबाद कर रहे है जैंग वस लाइक बॉस मुझे ऐसा क्यों लग रहा है जैसे नैंसियं के नहीं तुम्हारी इंसल्ट हो रही हो जावरन कहता है यूश शट आप वो कहती है क्या हुआ आगे सुनना नहीं चाहते है चलो मुद्दे की बात पर आते हैं तुम ये सब बच्चों वाली ट्रिक्स जियान की वज़े से मुझसे बदला लेने के लिए कर रहे हो ना तो पहले बता दू मुझे इससे घंटा फर्कने पड़ने वाला उल्टा तुम लोगों क कोई और टीचर आए हमारी हल्प करने के लिए तो बात बन सकती है मिली उसे पूछती है तुने जावरान की हल्प क्यों की वो कहती है क्योंकि फिजिक्स सर हमारी क्लास को हैंडल नहीं कर सकते मिली कहती है यानि तुम हमारे क्लास टीचर बदलने की सोच रही हो तुमें तो काम करके नैंसी यंग को ज़ाड़ो कोचा लगाने कहता है क्योंकि अब नैंसी यंग की बारी थी और कुछ कच्रफ एंग ने चला जाता है जब वो वापस आकर देखता है नैंसी यंग पढ़ रही थी पर जैसे उटकर जाने लगती है वो जान बुच्छ के उसकी आगे आज जाता है पर वो चली जाती है पर तभी लाइट्स जाते ही उसे अंधेरे में थोड़ा-थोड़ा डर लगने लगा था तो जावरेन उसे भूतों का नाम लेकर और आने लगता है पर फिर उसका हाथ पकड़ के लिशाने लगता है वो उसे अपना हाथ छोड़ने कहती है तो व तो वो उसके चोट देखने लगा था वो कहती है मैं ठीक हूं वो कहता है हिलना मत बढ़ना मैं तुम यहीं के लिए छोड़कर चला जाओंगा फिर वो के संधी बिटांकर लिचा रहा था और कहता है क्या तुमने डाइनासूर के बारे में सुना है तुम लगबग उसी के जि बारी थी इसलिए वो भी अपनी साइकल लेकर आ जाता है और पीछे से सपोर्ट करता है ताकि वो जल्दी घर पहुंच जाए पर नैंसियांग को उसकी सरकत से डर लग रहा था नेक्स्ट वे वह बाहर खड़ा नैंसियांग का वेट कर रहा था और पूछता है लगता है त पर नोट्स देने को मना करके चली जाती है इधर यह तिनों नहाते हों सोच रहे थे कि वह फिजिक्स सर्क को अपने कास्टेचर की पोजिशन से कैसे हट वाएंगे तो लीश्वाए डी देता है कि क्यो ना फिजिक्स सर्के टांग तोड़ दे जावरेन वस लाइक अभी कुछ करने लगा था नैंजी अन को स्टाफ रूम के बाहर यूबाई खड़ा मिलता है जो स्कूल से चुटी लेने आया था बट वहां तो कोई टीचर ही नहीं था वो पूछती है तुम डिजाइन कॉमपटिशन में जाने वाले हो ना वो कहता है हाँ पर तुम ही कैसे पता वो कहती है मुझे तो पता ही होगा तुम इसी के विज़े से तो वेमस होगे मेरा मतलब ये काफी वेमस कॉमपटिशन है ना वो कहता है मैं शायद ना जा सकूँ वो कहती है बिल्कुल मिस मत करना देखना तुम पक्का जितोगे और चलीश आती है मिली की फिजिक सो हूमव पक ना देने वाले अप्यान में शामिल हो पाओगी तभी तो फिजिक सर्कूट कर देंगे और हमें कोई नया क्लास्टिशन मिल जाएगा डैलिंग और चियाओ कहती है वैसे भी तुम्हारी वज़े से ये सब प्रॉब्लम आई है अगर तुमने मना किया तो हम तुम्हारा रहना मुश्किल कर देंगे नैंसियंग अपना होमवग दे का चली शाती है बट जावरेन को कुछ गड़बर लग रही थी कि वो इतनी जल्दी कैसे मान गई इनफेक्ट उसने तो होमवग कहीं और चुपा रखा था और वो नोटबुक तो खाली थी लीश्वाय और नी करूंगी बस मुझे अपना होमवग समिट करने दो वो कहता है और मैं तुम्हें अपना खराब करने भी नहीं दूनगा वह कूत कोद चीने लग तो कहता है कूदो मत वरना दूसरे पेर भी चोट मार ली तो मुझे तुम्हें टांकर घर चोड़ कर आना पड़ेगा और पर फिर चैन्शी को Class VII की Homework Notebook चेक करने को दे खाग जाता है। पर नेंजी आंग ये देख लेती है। चैन्शी, यूबाइ और जीनिस को भी Homework चेक करने को दे देती है। जीनिस पूछता है हम Class VII की help क्यों करें। वो कहती है क्योंकि टैलेंटर लोग अच्छे लोग होते हैं यूबाई नैंसियांग का होवक देखने लगा था फिजिक्स सर कहते हैं तुम सब मेरे विरोध कर रहे हो ना मुझे सिर्फ नैंसियांग का होवक मिला है जावरान गुस्से से उसे देखता है फिजिक्स सर कहते ह नैंसियांग ने सारे कोशिन किये हैं पर दस के दस कोशिन के अंसर गलत हैं सब हसने लगते हैं इतने बेज़ती के बाद तो नैंसियांग खुद के लिए ट्यूडर ढूनने का सोच रही थी पर जावराय ना कर पूछता है तुम्हें तुम्हारा होमवक कैसे मिला इन खाल पकड की खेश देती है तो मेली हरान वो कहता है मेरे गाल क्यों खेश रहे थी और गुस्तों के चला चाता है फिर हमें बते चलता है कि यूबाई अपने डैड के साथ रहता है बट वो ने डिजाइन कॉम्पिटिशन के बारे में नहीं बताता पर नैंसियांग की बात बनाने का एडिया देती है स्वाट यानि फिजिक्सर के स्ट्रेंथ वीकनेस और थ्रेट्स की लिस्ट अगर वो यह स्वाट रिपोर्ट बनाके प्रिंसिपल को दे देंगे तो वह खुदी फिजिक्सर को हटा देंगे पैलिंग कहती है अगर यह तरीका काम नहीं करा तो ज जीनियस ने इस पार तो छुट बोल के यूबाई को बचा लिया था पर वो बोल देता है कि यह मेरा पहला छुट था और मैं आगे से कोई छुट नहीं बोलूँगा तो यूबाई उसका थैंक्यू करता है डैलिंग तो अपनी मुजिक बैंड में गई हुई थी कि जावरे उसे देख रहेता है और कहता है मिली अब तुम क्लास 7 के मॉनिटर हो तो तुम्हें भी तो कुछ करना पड़ेगा कल फिजिक्स कॉंपटिशन है ना तो हम नैंसी आंग के मार्क्स पठाने में उसकी हल्प करेंगे नेक्स डे फिजिक्स कॉंपटिशन में सब अपने सही व और तुम फर्स्ट आओगी बट उसे लगता है कि वो उसका मजाक उड़ा रहा है नैंसी आन मॉम से दो महीने का टाइम मांगती है जिसमें वो क्लास 2 के लेवल की इंटलिशन बन जाएगी क्योंकि फेमस कॉलिज में जाने का यही एक रास्ता था ठीचर क्लास 7 के फिजिक खुष्चों कहता है यह सच में फॉर्स्ट आई है वो कहता है क्योंकि क्लास 7 में टॉप करने वाले के इतने कम मांग्स थे नैंजियंग अपने मांग्स दे कि बिल्कुल भी खुष नहीं थी जावरन कहता है और वरी मैंने कहा था ना इस पर तुम फर्स्ट आओगी मिली देखती है कि उसके 0 marks है फेक्टर ये सब तो जावरेन का plan था क्यूंकि class 7 के सारे students ने खाली पेपर दे दिया था और इसी वज़े से वो first आ गई physics sir उन्हें बताते हैं कि नैंसी यांग ने महनत करके 18 से 49 marks पठा लिये हैं पर तुम सब ने चानबुच के पेपर नहीं किया ताकि मेगी class छोड़ दू पर बाद में तुम सब अच्छे से महनत करना ये सुन सब सैड होते हैं प्रिंसिपल ने physics sir को replace करने का सोच लिया था जावरेन को पश्तावा था इसलिए वो class 7 के सही वाले papers teacher को physics sir को देने को बोल देता है physics sir देखते हैं कि class 7 के marks इंप्रोव हुए हैं तो वो खुश होते हैं English sir भी physics sir भाई बात पे जावरेन से गुसा थे school में announce होता है कि हर class का टॉपर्स पीश देगा पर वैंगरेंग नैंसी यंग का मजाक उड़ा रही थी कि वो क्या स्पीश देगी जिसके स्रिफ 49 marks आये हैं चैंशी को छुपा रही थी इसलिए नैंसी यंग उसे पैड और अपनी चैकिट दे जाती है पर जिनियस के 99 marks आये थे इसलिए वो सब को स्पीश देता है पर जब नैंसी यंग के बारी आती है तो बाकी class के students class 7 का मजाक उड़ाने लगे थे कि class 7 तो सच में नलाइकों की class है तो बस class 2 और class 7 में fight होने लगती है तब ही नैंसी यंग सब को बताती है कि मैं अपनी classmates की विडियो से first आये हूँ क्योंकि उन्होंने खाली प्यपर दिये थे क्या class 7 को मेरा मजाग बनते देख अच्छा लग रहा है पर सचका हो तो तो तुम लोगों ने ये हरकत करके physics सर की insult की है इसलिए मैं उनसे माफी माँगने जा रही हूँ पर नैंसियां की पीछे पीछे पूई class 7 ही physics सर से माफी माँगने जाती है पर वहाँ तो principal सर थे वो उन दोनों को physics सर के पास लेके आते हैं तो वो उनसे माफी माँगते हैं क्योंकि जावरे ने तो ये सब नैंसियां को embarrass करने के लिए था physics सर उनने माफ कर देते हैं और बताते हैं कि वो वैसे भी अपनी week हालती की वज़े से retirement लेने वाले थे आखर उनका mission complete हो गया था तो वो खुश होते हैं पर नैंसियां कहती है तुम्हें खुश होने के बचाए class 7 के लिए कोई नया class teacher होना चाहिए वरना स्कूल फिर से किसी को भी उठाकर class teacher बना देंगे क्या पता वो teacher जियान का वापस लाए ना लाए यू बाई नैंसियां को कहता है कि अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें physics बढ़ा सकता हूँ वो कहती है तुम्हारी पढ़ाई डिस्टप तो नहीं होगी इसमें lecture record करके मुझे दे दिये करना बट उन दोनों को देख जारेन कहता है इन दोनों में क्या चक्का चल रहा है फिर वो यू बाई से पूछता है नैंसियांग ने जो तुम्हें USB थी है उसमें क्या है बट यू बाई वस लाइक मैं क्यों पताओं चैंशी नैंसियांग को थैंक्यू करके उसकी जैकेट उसे वापस कर देती है पर PD क्लास में उन दोनों को मज़े से बैटा देख जारेन वस लाइक ये क्या हो रहा है जारेन गुसे में था क्योंकि नैंसियांग अपनी क्लास 7 को छोड़ कर क्लास 2 के बच्चों के साथ जादा रहती है इन फेक्ट वो सब को क्लास 7 के लिए नया क्लास टीचर का नाम सोचने को बोल रहा था जो उनकी हल्प कर सकें आप्शन थे क्लास 2 के टीचर मिस्टर लियाओ और इंग्लिश सर पर इंग्लिश सर तो जावरेन से गुसा थे तो वो मिस्टर लियाओ सर के बारे में सोचता है मिस्टर लियाओ का लगता है कि इंग्लिश सर क्लास 7 के लिए ज़्यादा बैटर है जावरेन इंग्लिश सर से माफी मांगता है Mr. Liao Class 7 के temporary teacher बन जाते हैं बट high level के teacher होने की वज़े से उनसे भी Class 7 handle नहीं हो रही थी questions पूछने के लिए Class 7 के students Mr. Liao के पीछे पढ़ जाते हैं तो वो अपनी जान बचा के भागते हैं यहां तक कि उन्हें खाना खाने का time भी नहीं मिल रहा था इसलिए Mr. Liao Principal को Class teacher के लिए English sir का नाम recommend कर देते हैं English sir Class 7 पे research कर रहे थे तो Nancy Young भी उनकी help करती है फिर Zauran Nancy Young को treat देता है बट वो बहुत सारा खाना order कर लेती है next day English sir का practical होना था बट Zauran उनसके friends ने projector के तारकार दिये थे ताकि उनका मजाग उड़ा सके बट सर भी कौन सा कम थे उन्होंने Class 7 के हर student पे research कर रहे थी जैसे Zauran में leadership qualities है और Nancy Young हर problem का solution रून लेती है लीश्वय ट्रिक्स यूज़ करने में माहिर है जैंग basketball में अच्छा है डैलिंग जिसे English तॉंग पसंद है उसकी English skill काफी अच्छी है और तो और English सर ने उन सब के max बढ़ाने का भी study plan बना दिया था इंदा एंड सब English सर को Class 7 का Class teacher बनाने के लिए ready थे पर जावरान समझ आता है कि जरूर Nancy Young ने इंग्लिस सर की help की होगी इसलिए वो से कहता है अगर English सर जियान को वापस नहीं लाए फिर देखना क्या होता है वो इस बात पर गुस्ता था कि Nancy Young ने उसका use किया यूबाई Nancy Young की तारिफ कर रहा था तो genius कहता है बच के रहना लड़कों के चक्कर में मत फज़ जाना पर यूबाई तो Nancy Young को देखकर उससे मिलने चाता है वो उसे treat देने को जहती है क्योंकि यूबाई उसके study में help कर रहा है और फिर mom से पैसे लेकर उसे treat देती है जब यूबाई को पता चलता है कि वो class 2 में आना चाती है तो वो खुश होता है बड़ सावरेन नैंसियंग को यूबाई के साथ देख जलस हो रहा था तो चलाश आता है इंग्लिस सर सबको good news लेते हैं कि school ने चियान को माफ कर दिया तो सब बहुत खुश होते हैं holidays हो गई थी इसलिए सावरेन नैंसियंग को के लिए invite करता है और फिर वड़ा त्यार शेर होकर उसे मिलने जाता है नैंसियंग अपने घर में पढ़ रही थी इसलिए वो बॉल्स बैंकर उसे डिस्टप करता है ताकि वो उसके सब पिक्निक पे चले नैंसियंग जब आती है तो वो उसे देखते रह जाता है वो जानबुच के अपने सैकल भी नहीं लेके आया था और नैंसियंग को उसके सैकल पे बिठा के पिक्निक पे लेके आता है पर वो तो वहाँ भी पढ़ रही थी तो सब उन्हें गेम्स खेलने कहते हैं तो लीशोय रैफरी बन जाता है जियाओ और डैलिंग एक टीम में हुझाती है मिली नैंसियंग के साथ टीम बनाने वाली थी पर जावरे नैंसियंग के साथ टीम बनाने वाली थी पर जावरे नैंसियंग की तरफ और चैन मिली की तरफ जग जाते हैं फिर वो सब गेम्स खेलते हैं और बहुत मस्ती करते हैं पर जावरे नैंसी यांग के क्लोस होके खुश हो रहा था उन दोनों को साथ खर चाता देख जैंग वस लाइक ये दुश्मन दोस्त कब से बन गए स्कूल का प्रोमो शूट करने के लिए क्लास्टू के यूबाई और चैंशी को चूस करते हैं पर चैंशी शूट के लिए मना कर देती है यूबाई चैंशी से रीजन पोचता है पर वो कहती है मुझे क्यामरास के सामने आना पसंद नहीं नैंसी यांग को साइकल पर जाता देख वो सब चुपने लगते है चैंशी और जावरेन तो बच्चा आते है पर नैंसी यांग और यूबाई पकड़े चाने वाले थे तो जावरेन डारेक्टरों को वहाँ से बेचके उन्हें बचा लेता है पर वो नैंसी यांग को यूबाई के साथ एक जेलस था और कहता है चैंशी तुम अपने बंदे को लेके चाओ और मैं अपनी बंदी को संभालता हूँ उन दोनों के जाते ही नैंसी यांग वास लाइक अपना बंदा अपनी बंदी क्या मतलब था बट वो से पकड़के ले चाता है नेक्स्ट इंगली सर जियान को लेके आते हैं तो सब बहुत खुश होते हैं बट जियान थो उन्हें गुटबाई करने आया था क्योंकि उसे पढ़ाही में नहीं पेंटिंग में ड्रस्ट है जावरान उसे रोकने की कुशिश भी करता है बट नेक्स्ट इंग उस कहती है कि ये जियान का फैसला है तो उसे रोकने का कोई फायदा नहीं पर अगर तुम चाहते हो कि वो सच में वापस आए तो कोई और तरीका सोचो यूबाई के साथ चू लड़की प्रोमो शूट करवा रही थी वो सही से अकनी करपा रही थी इसलिए मिस्टर लियाओ चैंशी को कहते है क्योंकि क्लास टू की इज़त पचाने का यही रास्ता था तो चैंशी यूबाई के साथ शूट कर देती है संडे की वज़े से नैंसीयां घर पी थी और उसकी मौम पूरा दिन लॉंडरी शॉप पे काम करती है इसलिए वो कपड़ों की डिलीवरी में मौम की हल्प करती है बट उस बिल्डिंग की लिफ्ट खराब थी तो उसे सीडियों से जाना पड़ रहा था इधर जावरेन अपने घर पे नहाने के बाद वही कर रहा था जो अक्सर हम करते हैं जब घर पे अकेले हो मतलब बंदा फुलों मस्ती पे था बट तब ही गेट बेल बज़ती है बट गेट खोलते ही नैंसीयां को देख हरान वो देखती है जावरेन बिना कपड़ों के तो जावरेन जल्दी से गेट बंद कर लेता है और फिर फ्लैश की स्पीड से जल्दी जल्दी पेहनने के लिए कपने ढूनने लगा था वो भी परफ्यूम लगा के उसके गेट खोलने पे वो उसे कपले डिलिवर करने लगी थी बट वो तो उसे अंदर आने कहता है पर जब वो उसके घर के अंदर आती है तो वो नर्वस हो रहा था नैंसीयां कहती है तुमने उल्टी टीशिट क्यों पहन रखी है वो सीधी करता है वो कहती है अब भी उल्टी है वो कहता है मैं घर पे ऐसी प्यानता हूँ ताकि मेरी फीगर अच्छे से दिखे वहाँ पे फोटो रखी थी जो जावरेन और चैंशी के बच्पन की थी वो पूछती है तुम दोने काफी क्लोस हो वो कहता है ऐसा कुछ भी नहीं है यह तो मॉम ने जबरदस्ट से उसके साथ फोटो किछवा दी थी जब वो जावरेन को क्यूट कहती है तो वो खुश होता है और फिर उसके रोपने के बाद भी नैंसियन भाग जाती है तो जावरेन वो फोटो वहाँ से हटा देता है ताकि नैंसियन कुछ गलत न समझे यूबाई के डैड उसे अपनी कमपनी में गुमा रहे थे ताकि अच्छे से पढ़ने के बाद यूबाई उनकी कमपनी को संभाल सके स्कूल का प्रोमो देखने पास स्कूल में सब बाते बना रहे थे कि चैंशी और यूबाई दोनों साथ में कितने सूट करते हैं क्योंकि चैंशी बहुत ब्यूटफुल है पर चैंशी उसे ब्यूटफुल कहने वाली बात पे कुछ खास कुछ नहीं थी जावरन उसके सैडो ने का रीजन पूछ रहा था पर उन दोनों को साथ में देख नैंशी अंग सैडो के शरीश आती है और फिर लंच टाइम पे भी वो जावरन के पास से उठकर शरीश आती है तो वो भी उसके पीछे भागता है और पूछता है क्या तुम यूबाई के पास चारी हो वो हाँ करती है इनफेक्ट उसे यूबाई से यूएस पी लेनी थी जावरन उन्हें देख रहा था तो यूबाई भीना कुछ बोले ही चला जाता है इंटरनेट पे वाइरल हो जाता है कि चैंशी बच्पन से कितनी फ्याट और अगई थी इस तो सब चैंशी को देख बाते बिना रहे थे जावरन चैंशी को कहता है चिंता मत करो मैं इस प्रॉब्म को सॉल्फ कर दूँगा जावरन परिशान था क्योंकि वो पता नहीं लगा पा रहा था कि चैंशी के बच्पन के फोटो आखिर इंटरनेट पे अप्लोड किसने की तो वो नैंशी आंग की हल्फ मांगता है क्योंकि उसके पास तो हर प्रॉब्म का सॉल्यूशन होता है वो कहती है पहले ये बताओ तुम्हारा चैंशी के साथ क्या लेने देना है तो वो बता देता है कि मैं और चैंशी बच्पन से साथ पले पड़े है लाइक ब्रदर एंसिस्टर तो नैंशी आंग उसके हल्फ करने के लिए रेड़ी हो चाती है बढ़ एक शर्ट पे बढ़ एक शर्ट पे लाइक उसे अपना गुलाम बनाना चाहती है Wren के फ्रेंड्स को यकीन था किजा रेन ने जरूर्व मना कर दिया होगा पर जा रेन ने तो हां करती THी इनसी यंग अगर जावरे नेनसी यंग काकाम सब को बताना होगा विचारे जावरेन को ना चाहते हुए भी साइन करने पड़ते हैं लेंज टाइम पे जावरें नैंसियांग को खाना खिलाने लाता है वो भी अपने पैसो का तो वो से बताती है कि जिस लड़के ने चैनशी की फोटो अपलोड की है वो दूसरे स्कूल का है वो कहता है तुम पढ़ाई के अलावा हर काम में माहिर हो वैसे तुमने ये बत पता कैसे की वो कहती है मैंने उस लड़के को मैसेज किया कि मेरे पास चैनशी की और फोटोस हैं तो वो लड़का मिलने के लिए मान गया पर हम दूसरे स्कूल में जाएंगी कैसे जावरें कहता है अब देखना मेरा कमाल और खुद को प्रिंसिपल का बेटा बोल कर दूसरे स्कूल में गुच जाता है उन्हें वो लड़का मिल जाता है जो चैनशी की अगली फोडो माग रहा था बड़ जावरें उसे पकड़ लेता है नैंशी यंग उस लड़की को फोटो डिलिट करने कहती है वरना वो उस पे केस कर देगी और प्रूफ के लिए उसने उस लड़की की रुड़िंग भी कर ली थी इसलिए वो लड़का मांच जाता है इधर जावरें की मॉम उसके स्कूल आती है बट जावरेन तो स्कूल में था ही नहीं क्योंकि वो तो नैंजियां के साथ गया था और वो दोनों बस्ते वापस स्कूल आ रहे थे तो मॉम उन दोनों को पकड़ लेती है क्लास 7 के सबस्टुरेंट्स उन्हें छुपके देख रहे थे क्योंकि मॉम जावरेन को मार रही थी चैंशी नैंजियां का थैंक्यू करती है वो कहती है तुम्हें मेरा नहीं जावरेन का थैंक्यू करना चाहिए चैंशी कहती है अभी स्टड़ी का टाइम है तो तुम दोनों पपी लवे मत पड़ जाना नैंजियंग कहती है मैं पपी लव में टाइम वेस्ट नहीं करती घर पे मॉम को गुस्से में देख जावरें स्टड़ी का बहाना मारके अपने रूम में चाने वाला था पर मॉम उसे बुला लेती है और पूछती है क्या तो नैंजियंग को लाइक करता है? वो कहता है माम आप ये क्या बोल रही हो? पूरा स्कूल जानता है मैं और नैंजियंग तो एक दूसरे के दुश्मन है तो ऐसा कैसे हो सकता है? मैं पढ़ने जा रहा हूँ नैंजियंग को क्लास एक्सचेंज करने का एडिया आता है और वो पोस्ट डाल देती है ये पोस्ट प्रिंसिपल सर देख लेते हैं और वो स्कूल में क्लास एक्सचेंज सिस्टम अप्लाई कर देते हैं यानि जिस बच्चे के अच्छे माक्स आएंगे वो लोवर क्लास से अपर क्लास में जा सकते हैं पर कम marks वाले अपर क्लास से लोर क्लास में आ जाएंगे नैंजियां के पास अच्छा मौका था पर वैंक फैंक सैट थी क्यूंकि उसकी क्लास 2 में लास्ट प्रजिशन थी अगर उसके marks कम हुए तो उसे क्लास 7 में जाना पड़ेगा यूबाई नैंजियां को इग्नोर कर रहा था तो उसे लगता है कि वो ऐसा इसलिए कर रहा है क्यूंकि यूबाई किसी को लाइक करता है और वो उन दोनों को गुरतना समझ ले और कहती है कोई बात नहीं मैं किसी और से हल्प ले लूँगी टैंशन मतलो तुम अच्छे से प क्लास मेर्स हैं और मॉम आप टेंशन मतलो इससे मेरी स्टड़ी के लिए टाइम वेस्ट नहीं होगा डैट यूबाई पर गुस्सा करते हैं कि कि उसे कंपनी को संभालने के लिए फाइनस डिपार्टमेंट में जाना है पर वो हमेशे डिजाइन पढ़ता रहता है तो वह से सौरी बोलता है और फिर अपने दिल की बात नैंजियंग के लिए यूएसपी में रिकॉर्ड कर देता है मंदली टेस्ट में नैंजियंग के माक्स तो बड़े थे पर वो क्लास 2 में जाने के लिए कम थे तो जावरन कहता है क्यों अभी तक क्लास 7 में हो अच्छा है वो क करान थे कि एक तो नैंजियंग के माक्स काफी स्पीड से बड़े हैं दूसरा क्लास अक्स्चेंज सिस्टम वाली पोस्ट किसने की तो वो समझ आते हैं कि ये भी जरूर नैंजियंग का ही काम है और होता भी कुछ ऐसे ही है यूबाई नैंजियंग को यूएसपी देने वा नैंजियंग को यूएसपी देता है और उसे कहता है क्या तुम्हें इतना बड़ा इंसान ही दिख रहा था बड़ उसे लगता है कि वह किसी और के लिए खड़ा है इनफेक्ट वह तो उसके लिए लेकर खड़ा था और गुस्टा वोके भागशाता है नैंजियंग उसे कोशिश कर रहा था बड़ पकड़ा जाता है नैंजियंग के पास जाके बैठ जाती है और खांसता है जिससे सब नैंजियंग कोई देखने लगे थे नैंजियंग बीच में बैठी थी तो वो उसके इशारा करने पर जावरान के पास वाली सीट पर बैठ शाती है और कहती है तुम बाinst के साथ बैठा करो वरना कोई तुम्हारी मॉम को रिपोर्ट कर देगा वो कहता है तुम तो ऐसे बोल रही है जैसे हम दोने में चक्कर चल रहा है वैसे भी मेरी साइड में तो ये लड़का ही तो बैठा है क्लासस के बीच जगा देख डारेक्टर उन सब को साथ में बैठने कहती है तो सब स्टूडेंट्स एक साथ हो के बैठ शाते हैं जीदिस बूट फॉल रहा था जियाओ को लगता है कि वह से बोल रहा है पर वो तो हिस्टरी की बुक को बूट फॉल भॉल रहा पीशी के टाइम पे गल्धी से इटालींगे की यूसπ चल जाती है जिसमें सॉन aviation बश रहा था और डारेक्टर उसे डांटने लगती है फिर कि इंग्लिज सर के मना करने के बाद भी वो तो पुरी Class 7 की USB लेने आचाती है क्यूंकि चेकिंग करने पे Most students की USB में Study Recording में बचा है, Song मिले थे इसलिए इंग्लिज सर को उन सब की USB लेनी पड़ रही थी जाओरें नैंसियंग वाली USB चुपाने की कोशिश कर रहा था पर सरू से पकड़ लेते हैं और USB ले लेते हैं जो उन्हें एक्जाम सोने के बाद मिलनी थी जब यूबाई को ये बात पता चलती है तो वो डर शाता है कि अगर टीशर ने नैंसियंग की USB रिकॉर्डिंग सुन ले तो उसका क्या होगा जाओरें नैंसियंग को अपने न्यू USB देने लगा था बट वो कहती है मिल ली USB नहीं उसके अंदर का content ज़रूरी था कोई बात नहीं तुम ज़्यादा टेंशन मतलो डैलिंग का सौंग उसकी USB में था इसलिए इंगली स्थर डारेक्टर को मनाने चाते हैं ताकि वो उने सबस्टेंट्स की USB दे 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 डारेक्टर के ओफिस से बाहर चाते ही जाउरेन उनके ओफिस में चला चाता है इंगली स्थर सबको good news देते हैं कि डारेक्टर USB वापस देने के लिए मान गई पर डारेक्टर तो जाउरेन के कान पे गुसा थी क्योंकि वो उनके ओफिस में USB उठाने गया था और वो जाउरेन को बासकेटबाल खेलने के लिए मना करके शरीशाती है इंगली सर उनके मनाने की कोशिश करते हैं पर वो उन्हें इडान देती हैं कि वो बच्चों को बिगाड रहे हैं नैंज्यांग जाउरेन पे गुस्सा करती है कि उसने ऐसा क्यों किया क्योंकि अब वो बास्केट बॉल भी नहीं खेल पाएगा बर जावरन कहता है मैंने ये तुम्हारे लिए किया क्या तुम इतनी सी बात भी समझ भी नहीं आती और उन दोनों में जगड़ा हो जाता है फिजिक्स सर पढ़ा रहे थे बर जावरन का ध्यान बास्केट बॉल की तरफ था इसलिए उसे डांट पड़ती है सब हहरान थे क्योंकि जावरन ने पहली बार बहस करने की बचाए सौरी बोला था इतना सब होने के बाद भी वो नैंसियंग के लिए लंच लेने जा रहा था और जैंग को जावरन के पास आती है उसे कमफट करने बट वो पूछता है इस तरस बताओ यूएसपी में क्या था वो कहती है यूबाई ने मेरे लिए लेक्टर रिकॉर्ड किये थे मुझे लगा तुम दोने में कुछ चल रहा है चलो अच्छा है तुम तो मुझे कमफट करने आये थी ना तो करो ना वो उसे बास्केटबॉल खेलने को कहती है बास्केटबॉल खेलने से उसे अच्छा फिल होता है तो वो पूछती है क्या तुम सच में बास्केटबॉल खेलने चाहते हो वो हाँ करता है फिर वो सबको अपना न्यू प्लैन समझाती है कि अगर हमारी क्लास 7 से स्टुडेंट स्पोर्ट्स में परिस्पेट करेंगे तो बात बन जाएगी और वो तो ने इंगले सर को डारेक्टर से डील करने को गहते हैं जिसके बदले में वो जावरेन को बास्टरबॉल खेलने देंगे और उन्हें यूएस पी वापस कर देंगे डारेक्टर बोल देती है कि अगर क्लास 7 स्पोर्ट्स में फर्स आई तो उन्हें ये डील मनजूर है फिर क्या जावरेन लग जाता है क्लास 7 को मोटिवेट करने ताकि वो सब स्पोर्ट्स में पट्सपेट कर सकें बड़ एक्जाइम की वज़े से कोई पट्सपेट करी नहीं रहा था वो नैंजियंग को कहने लगा था बड़ वो तो पहली मना कर देती है लैंज टाइम पे नैंजियंग ने चैंशी और जावरेन की मॉम को भी बुला लिया था और उन्हें क्लियर कर देती है कि वो और जावरेन सिर्फ क्लासमेड्स हैं इससे ज़्यादा उनमें कोई रिलेशन नहीं वो कहता है किसने कहा हम में रिलेशन है मेरा मतलब हम दोनों दुश्मन हैं ना मॉम भी माँच आती है पर जावरेन को नैंजियां की ये बात थोड़ा परिशान कर रही थी वो से मैसेज कर बता देती है कि मैंने ऐसा इसलिए कहा ताकि तुम्हारी मॉम से अधर टेंशन न ले तो वह खुश होता है क्लास 7 को क्लास 2 का स्पोर्टस चलेंज फ़ले लैटर आया था पर किसने भीज़ा था इस बात का किसी को भी नहीं पता था फिर किया क्लास 7 के स्टुडेंस को गुसा चाता है और बहुत सारे स्टुडेंट्स इस्पोर्स में परस्पेट कर लेते हैं पर गुल्स में डालिंग के अलावा कोई भी लड़कीадиya नहीं थी क्योंकि ज्या ओ को मेकप के अलावा कुछ नहीं आता और मिली गेमस में कुछ खास अच्छी नहीं वो नैंजी यंग को कहता है पर वो मना कर देती है क्योंकि उसे पढ़कर क्लास 2 में जजाना था क्लास 2 का नाम सुनकर ही वो गुस्तों के बैठ शाता है फिर वो एक प्लैन बनाता है रात में नैंसी यंग और मिली जा रहे थी तब ही मिली को लगता है कि कोई उनका पीछा कर रहा है जावरेन उने डरा देता है और वो भूत के डर से बहुत तेज भागती है जियांग चो टाइम रिकॉर्ड कर रहा था मिली को बताता है कि हमारी बीटफुल मॉनिटर की पीट तो सूपर फास्ट है और उसे रेसी में पाटिस्पेट करा देते हैं डैलिंग काफी बीटफुल दिख रही थी तो सब गर्स उसकी बीटई का राज पूछती है वो बताती है कि मैंने बस थोड़ी बहुत एक्साइस की थी और मैंने इंटरनेट पर पढ़ा कि एक्साइस करने से बीटफुल होते हैं फिर किया काफी सारी गर्स स्पोर्ट्स में पाटिस्पेट कर लेती हैं और उनका प्लैन काम कर गया था दैन जाउरन वास लाइक क्या गरू मैं हूं ही इतना टैलेंटेड और गुड लुकिंग इंगलिस सर उन सब को उनकी यूएस पी वापस कर देते हैं तो जाउरन भी नैंस यंग को उसकी यूएस पी दे देता है नैंस यंग घरा के मॉम को स्पोर्ट्स कॉम्पिटिशन के बारे में बताती है पर मॉम कहती है कि तुम सर्फ पढ़ाई पे ध्यान दो जब वो यूबाई की रिकॉर्डिंग सुनती है जिसमें वो बोल रहा था कि मैं तुम्हारा फेमस कॉलिज में वेट करूँगा तो चलो साथ में फाइट करते हैं तो वो भी उसे चीरप का मैसेज कर देती है नेक्स डे स्पोर्ट्स कॉम्पिटिशन के लिए क्लास डवन प्रैक्टिस कर रही थी पर फ्यूचर पता होने की वज़े से नैंसी यंग यूबाई को बोल देती है कि तुम अपने डवन को बोल देना कि वो ब्लू कंपनी में इंवेस्ट न करें तो वो हां करता है तब ही जावरान नैंसी यंग को बात करने के लिए रिजाने वाला था पर यूबाई नैंसी यंग को मॉक्टास पेपर देने लगा था तो जावरान उसे खुच्छीन लेता है और कहता है क्लास टू ने जो स्पोर्स चैलेंज लेटर भेचा है तुमने उसे तो देखी लिया होगा अफसोस तुमें हार मिलेगी वो भी बहुत बुरी वाली यूबाई कहता है क्लास टू स्टडी में बिजी है इसका मतलब ये नहीं कि हम हार जाएंगे अगर हमने स्पोर्स में पर्टिस्पेट किया तो क्लास सेवन भी जीतने नहीं वाली और दोनों एक दूसरी को गुस्ते देखते हुए शले जाते हैं यूबाई क्लास टू में सब को स्पोर्स में पर्टिस्पेट करने कहता है बड़ वो सब तो एक्जाम के लिए बिजी थे जैसी वो कहता है कि मैं स्पोर्स में पर्टिस्पेट करने वाले को अपने नोट सुंगा तो बहुत सारे स्टुडेंट्स पाटिस्पेट करने के लिए मान जाते हैं यू भाई खुश हो रहा था डैलिंग का सिंगिंग कॉम्पिटिशन भी स्पोर्स्टे वाले दिन था इसलिए नैंसी यंग डैलिंग की चेगा और रिले रेस में पाटिस्पेट करने के लिए रैडी हो जाती है और सब को प्रूफ करने के लिए बहुत तेस भागती है कि सब हरान थे कि उसकी इतनी स्पीड है वो इस शर्थ पे participate करने के लिए ready थी कि एक तो कोई उसकी study को disturb नहीं करेगा और दूसरा वो सब भी उसके साथ break time में study करेंगे और सबको उसकी बात मानने पड़ती है UBI जो running करके आया था genius उसे बताता है कि हमारी class ने class 7 को challenge letter नहीं भेचा क्योंकि वो printed था करती है कि अगर वोने sports करने देंगे तो class 7 के marks भी बढ़ेंगे और अगर ऐसा नहीं हुआ तो मुझे punish कर देना पर जाओरन ये सुम लेता है और सब को पढ़ने के लिए बोल देता है सब हहरान थे कि class 7 break time में भी पढ़ रही है UBI डैड को blue company में इन्वेस्ट ना करने केहता है पर डैड उसकी बात को मजाक में ले लेते है नैंजी अंग race में पड़ स्पेट कर रही थी मॉम उसे रोक रही थी बट वो चलीश आती है और morning में running practice कर रही थी तो जाओरन उसे जदा stress ना लेने केहता है बट वो तो सच में running करना चाहती थी और उसके पीछे पीछे भागते भागते वो उसके उपर गिर्शा आती है वो जैसे उसे खड़ा करती है तो कहती है तुम्हारा face क्यों तरना red है अरे तुम्हारी तो heartbeat भी बहुत fast है अपना check-up करा लो जाके जावरेन को शक्त था कि उसे love हो गया इसलिए उसके friends उसे love चेक करने के लिए tips देते हैं लाइक जावरेन अपना hairstyle change करे तो उसकी लवर उसे जरूर नोटिस करेगी वो hairstyle change करके आता है बट रियल में तो नैंसी यंग उसे देखती भी नहीं वो उसे show off कर रहा था पर काम नहीं बनता friends कहते हैं कि दूसरी लड़की close होने पर तरी love चेलिस होगी तो वो जान बुचके चेंशी से बात करता है ताकि नैंसी यंग जेलिस हो बट वो उसे ignore करती है next day class 7 और class 2 में dialogue फ़ली fight चल रही थी क्योंकि यह sports से था पर बारिश होने लगती है तो जान नैंसी यंग के उपर umbrella कर लेता है तो वो smile करती है और वो भी उसे देख रहा था तो friends उने ते खुश हो रहे थे मीली भी हस पड़ती है बारिश रुखते ही competition स्टार्ट होता है 400 मिटर की race में जाउरेंग जीचाता है अब girls की short put throw होने वाला था flash pack में हम देखते हैं जियाओ ने वो भारी boxers उठा लिये थे जो लीश वाय से भी नहीं उठता इसलिए उन्होंने उसे short put throw में participate करा दिया था पहली बार तो इसना अच्छा नहीं कर पाती पर अपनी classmates की motivate करने पे वो short put बहुत दूर फैंटी है और जीचाती है जैंग long jump करता है बट उसका long jump बार-बार invalid हो रहा था इसलिए बार-बार करने पे वो थक चाता है और जाद अच्छा प्रफॉर्म नहीं कर पाता फिर marathon में यूबाई और जावरेन दोनों की race होती है जिसमें वो दोनों बहुत तेज भागते हैं और दोनों एक साथी first आते हैं तो handshake करते हैं नैंजी यूबाई की तारिफ करती है जावरेन की नहीं जिससे वो jealous था बट वो कहती है तुम तो already sports students हो न तुम में इतना stamina तो होना बनता है लीशोय बिचारे के sports shoes खो जाते हैं और दूसरे shoes पहने होने की वज़े से वो race में भागते time गिर्शा आता है तो थैंक गॉड उसके जादा seriously short नहीं लगी थी girls के relay race होती है काफी speed होने की वज़े से Nancy Yang की team जीचा आती है यानि class 7 number 1 आती है तो वो बहुत खुश होते हैं class 2 थोड़ा sad थी but it's okay खेल में हारना चितना तो लगा रहता है जावरन Nancy Yang को cycle पे घर शोड़ने चाता है क्योंकि उसे लगता है कि रेस में भागते टाइम वो ठक गई होगी और मॉम भी Nancy Yang पर अब गुसा नहीं थी उसके डारेक्टर भी जावरन को बास्केटबॉल खेलने के लिए अलाव कर देती है तो सब बहुत खुश होते हैं क्योंकि क्लास 7 के मतली टेस्ट में काफी मार्क्स पड़े थे स्कूल के चेरमें स्कूल की ओल्ड बिल्डिंग को तुड़वाने वाले थे इसलिए यूबाई जावरन को अपने प्लैन में शामिल होने कहता है और जावरन भी उससे हाथ मिला लेता है प्लैन था स्कूल अक्सबिशन करने का जब नैन्स यंग चैसे ही जावरन के क्लोस आती है तो उसकी हटबिट पढ़नी स्टाट हो जाती है उनके प्लैन के कोडिंग वो स्कूल अक्सबिशन करते हैं जिसमें वो बारिष मेंबी निए वोक को बशा रहे थे तो चैयर में उनके अफ़र्ट्स दे कर एंप्रेस हो चाते हैं फिर वो सब उन्हें स्कूल की ओल्ड बिलिडिंग के इंपॉर्टन्स बताते हैं तो शेयर में बिल्डिंग को ना तुड़वाने के लिए मान जाते हैं और सब बहुत खुश होते हैं जावरेन का दूसरी स्कूल के टीम के साथ बास्केटबॉल मैश था नैंसियंग उसे देखने हैं इसलिए वो अपना बेस्ट देता है और वो मैश जी जाता है जावरेन नैंसियंग को हमेश रह परिशान करता रहता है इसलिए चैंशियो से समझाती है कि अगर तुम सच में उसके क्लोस होना चाहते हो तो तुम्हें भी उसकी तरह पढ़ना स्टार्ट करना होगा तो जावरेन क्लास में इंगली सर्थ से पूछता है कि क्या फेमस कॉलेज में जाने के लिए क्लास 2 में जाना इंपोर्टन है और वो ये कुश्चन नैंसियंग के लिए पूछ रहा था तो इंगली सर्थ बताते हैं कि जरूरी नहीं सर्फ क्लास 2 वाले ही फेमस कॉलेज में जा सकते हैं ब्रेक टाइम में नैंसी यंग सबको क्लास में पढ़ाने वाली थी, सब मना करते हैं, तो जावरेन उन्हें छुपकरा देता है, क्योंकि वो तो नैंसी यंग से पढ़ना चाता है, तो सब पढ़ने लगते हैं, जैंग नैंसी यंग को क्रेजी बोल रहा था, तो जावरेन मार कर उसका मूव बंद कर देता है, और नैंसी यंग को मिल्क टिल लाके देता है, वो कहती है, तुम कब سے मेरे इतनी फिकर करने लगे, वो कहता है, मैं तो हमेशे से तम्हारी फिकर करता हूँ, बस तुमने लेट नोटिस किया, वैसे क्या तुम सच में क्लास्टू में जाना चाती हो वो कहती है हाँ पर ये इतना भी असान नहीं है वो सैड था पर फिर भी उसकी हल्प करने की सोचता है लीश्वाय अपना बर्गर खाके जैंका मांगता है वो उसे एक बाइट खाने कहता है तो लीश्वाय एक ही बार में बहुत सारा खाकर उसे वापस कर देता है जबकि वो एक बाइट बिल्कुल भी नहीं थी और मज़े से खाने लगता है इनफेक्ट जावरेन उन्हें ट्रीट दी थी ताकि वो दोनों नैंसियंग के स्टेडी में उसकी हल्प करें वो दोनों नैंसियंग को क्लास टू के पेपर लाके देते हैं जिन्हें उसे सॉल्प करना था जैंग चानबूच के वैंग फंग के साथ अच्छा भी हिप करता है ताकि वैंग फंग रोमेंस के चकर में आके पढ़ाई पे ध्याना दे पाए और उसके नैंसियंग से कम माक्स आए तो नैंसियंग क्लास टू में चली चाएगी पर मिली को किसी और लड़की के साथ देख जैंग जैलस हो जाता है और सब कुछ बग देता है बट वो लड़का तो मिली का भाई था मिली और नैंसियंग चैंग और जावरेंग को वेंक फेंक से माफी मागने कहते हैं क्योंकि उन दोनों ने यह गलत किया था जावरें नैंसियंग को बताता है की वो पाईलेट बनना चाहता है और बाहर भारिश होते देख वो से अपना चेकिट उडा देता है ताकि नैंसियंग बिमार ना हो और उसके काफी केर कर रहा था तो नैंसियंग उसके लिए पाइलट के बारे में इंटरनेट पे रिसर्च करती है नैंसियंग डिलीवरी करने जाने वाली थी बट वो अपने फ्रेंड्स को लेके पहुंच आता है ताकि नैंसियंग की जगा वोड डिलीवरी करें इंगले सर की वज़े से जियान भी क्लास 7 में वापस आ गया था तो सब बहुत खुश होते हैं युबाई की डैट ने ब्लीव कंपनी में इंवेस्ट कर दिया था जो फ्रॉड निकली बट वो युबाई को इस पारे में नहीं बताते सबस्टुडेंट्स नैंसियंग से कुश्चिन पूछते हैं बट जावरान उन्हें रोक रहा था ताकि नैंसियंग के टाइम बेस्ट ना हो पर नैंसियंग को आइडिया आता है और वो जीनियस को क्लास 7 को पढ़ाने के लिए कहती है बट जीनियस रूडली मना कर देता है लीश्वा एक ट्रिक सूचता है और वो जीनियस के डैक्स पे उन्सल्ड कोश्चन रख देता है जीनियस गुद को वो कोश्चन सॉल्ड करने से नहीं रोक पाता बट उसकी हालत तो जब खराब उचाती है जब उसे एक कोश्चन सॉल्ड भी नहीं हो रहा था अब उससे पता करना था कि ये कोश्चन उसे दिया किसने writing तो किसी लड़की की थी उसे शक होता है कि कहीं वो Nancy Young तो नहीं कहीं वो से जाधा intelligent तो नहीं हो गई बर इधर हम पता चलता है कि वो question हायर classes का question था उस question देने वाली का पता करने के लिए genius class 7 को पढ़ाने लगता है और फिर writing match करने पे उसे पता चल जाता है कि वो लड़की जियाओ है यूबाई और नैंसी यंग दोनों special lecture में जाने वाले थे तो नैंसी यंग जावरेंग को भी उसके साथ चलने कहती है वो वहाँ पे उसका वेट कर रही थी बट जावरेंग केक बनानी की वज़े से दो मिनिट लेट हो चाता है इसलिए उसे अंदर नहीं चाने देते वो बाहर बैटा था उसे देखती है नैंसी यंग उसके बाद बिना सुने उस पे गुस्ता करने लगती है तो जावरेंग उसे हैप्य बर्डे विश्च करके केक दे का चला चाता है नैंसी यंग खुश थी कि मौम के अलावा जावरेंग को उसका बर्डे याद था जब कि उसे खुद को भी याद नी था वो स्कूल में उसका थैंक्यू करती है बट जावरेंग गुसा था इसकी उससे बात नहीं करता वो कहती है सौरी प्लीज मुसे बात करो न मुझे दूर मत करो तो वो थोड़ा-थोड़ा हस रहा था नैंसी यंग को जब पता चलता है कि यूबाई के डैड की कंपनी में गड़बड हो गई तो वो जावरेंग को बिना बताए यूबाई से मिलने चली चाती है बड़ वो तो घर चला गया था डैड यूबाई को कंपनी के टैंशन लेनी के बचाए पढ़ाई पे दिहान देने को कहते है नैंसी यंग यूबाई के घर चाने वाली थी तो जावरेंग भी उसके साथ वही पहुँच जाता है नैंसी यंग को याद आता है कि लायर चाओ ही यूबाई के डैड के प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं तो जावरेंग का भी यकीन होने लगता है कि नैंसी यंग सच में फ्यूचर से ही आई है और उन दोनों का मेक अप भी हो गया था यूबाई डैड को लायर चाओ से बात करने को कहता है पर डैड उसे बच्चे समझ के उसकी बात नहीं सुनते चैंशी घर जाते हुँ देखती है कि उसके डैड जावरेंग की मौम के साथ काफ़े क्लोस हो रहे है तो वो सैड होती है डैड को खुश करने के लिए यूबाई डिसाइन की बचाए फाइनस डिपार्टमेंट लेने की सोच रहा था और कहता है मैं डैड की हल भी नहीं कर पा रहा क्यों नहीं हम लायर चाओ को डैड से मिलवाएं पर कैसे जाओरन बैठा जो उनकी बाते सुन रहा था उसे एक आइडिया आता है प्लैन के अकॉर्डिंग नैंसी यंग और यूबाई लायर चाओ से मिलने चाते हैं इधर जाओरन जैंग और ली श्वाई यूबाई के डैड को साथ चलने के लिए मनाते हैं वो नहीं मानते तो वो ने उठाकी ले जाते हैं डैड को मिटिंग में चाना था और यूबाई उनसे बात करना चाता था फिर वो अपने डैड को अपने दिल की बात बता देता है कि वो डिजाइन डिपार्टमें में चाना चाता है क्योंकि उसका डिजाइनर बनने का ड्रीम है डैड लायर शाहों से मिलकर प्राब्लम का सॉलुशन ढून लेते हैं और उनको अब यूबाई के डिजाइनर बनने में भी कोई अतरास नहीं था नैंसी यंग को कोट में गर्मी लग रही थी तो जावरेन उसे जैकिट दे देता है उसे लगता है कि नैंसी यंग उसके तारीफ करेगी बट वो तो उसे डैड को ठाके लेके आने वाली बात पे डान देती है पर फिर माफ भी कर देती है इन फेक्ट उसने तो जावरेन के पाइलेट बैने का पूरा फ्यूचर प्लैन बना दिया था वो उसका थैंक्यू करता है और कहता है तुम्हें मेरी विचे सबने टाइम वेस्ट करने की दूरत नहीं थी वो सिखाना सब करती है तो वो खुश होता है जब वो नैंसी यांग को बास्केटबॉल खेलने के लिए कहता है बट नैंसी यांग को तो बिल्कुल भी बास्केटबॉल खेलना नहीं आता तो वो उसके क्लोस होके उसे सिखाने लगता है बट नैंसी यांग को कुछ-कुछ फील हो रहा था मेबी इट्स लव क्योंकि इंगली सर सब को बताते हैं कि नैंजियंग की पूरी स्कूल में 50th rank आई है तो सब बहुत खुश होते हैं सर कहते हैं पर क्लास 6 के एक बच्चे के भी नैंजियंग की तरह 50th rank आई है उसके साइंस में जादा मार्क से इसलिए स्कूल ने डिसाइड किया है कि उस बच स्टेशन खतम करने के लिए दबादबा के खा रही थी और फिर गेम खेलने आती है उसने एक ही बार में सब आउट कर दिये थे तो सब हहरान थे चैंशी का क्लास 2 से क्लास 7 में ट्रांसपर हो गया था जावरेन उसे बात करने चाता है बट वो गुस्य से उसे भगा देती है इसलिए उन दोनों को समझ नहीं आ रहा था कि चैंशी को हुआ क्या क्योंकि चैंशी का स्टडी के तरफ बिल्कुल धिहान नहीं था इनफेक्ट वो अपने डैड को जावरेन की मौम के साथ देखकर उनके फोटो क्लिक कर लेती है और जावरेन को दिखा देती है एपी न्यूएर पे चैंशी और उसके डैड जावरेन के घर जाते हैं तो उन दोनों की मौम डिट बता देते हैं कि वो इक दूसरे को लाइक क एपी न्यूएर वाले तिन cyao को लगता है कि जीनियस याओ शो मैं पूलाया तो वो से न्यूएर विश्च कर देता है वह खुश हो रही थी इसलिए बोल देती है कि अगर तो मुझे लाइक करते हो तो छुपाओ मत और सब को लगता है कि जीनियस cyao को लाइक करता है तक खुश होते हैं पर नैंसी यंग जावरेंग की तरफ सैड थी और क्लास टू में जाने के लिए मना कर देती है जावरेंग उसे पूछता है कि तुमने मना क्यों किया वो कहती है क्योंकि मैं तुम लोगों को छोड़के नहीं जाना चाहती तो जावरेंग भी अंदर यंद जावरेंग पहले तो उसकी स्टडी में हल्प करने के लिए मना कर देता है बड़ फिर उसकी हल्प करने भी लगा था जावरेंग उसे देखने आया था तो यूबाई बस लाइक चिंदा मत कर वो मेरे साथ नहीं बैठी है तो जावरेंग खुश होता है इंफेक्ट वो नै क्लास 7 को मिस्स कर रही थी क्लास 2 के सटदी काफी हाई लेवल की होने की बिज़े से नैंस्यां को कफी स्ट्रेस हो रहा था जीनियस और नैंस्यांग दोनों एक कुश्टन को सॉल्फ करने लगे थे और नैंस्यांग उससे पहले कुश्टन पर लेती है वो भी दूसरे इज तो वो खुद को ठीक बता के जाने लगती है जावरेन की विज़े से अपना फिजिकल चेक अप मिस्स कर दिया था तो नैंसियंग रोने का नाटा करके उसे बचा लेती है फिर जावरेन अंधा होने का नाटा करता है तो वो से बहुत मारती है जब जावरेन क्लास सेवन में चारा था तो वो दोने ही दूसरे को देख रहे थे फिर वो यूबाई को बताती है कि क्लास टू मेरे लिए सूट नहीं करती क्योंकि मेरा और क्लास टू का स्टडी मेथड बिल्कुल डिफरेंट है और क्लास टू को बाहे करके क्लास सेवन में आती है तो सब उसे देख के बहुत खुश होते हैं जाओरेंट में बहुत खुश हो रहा था और इंग्लिश सर भी स्टेशल इट सैम के लिए स्कूल के टॉप 10 स्टूडेंट सेलेक्ट होते हैं जिसमें 9 स्टूडेंट क्लास टू के थे और एक क्लास 7 की नैंस यांग है डारेक्टर को भी असास होता है कि क्लास 7 और इंग्लिश सर को कितना नगारा समझती थी जिबकि वो काफी हार्ड वाकिंग है जाओरेंट नैंस यांग को बताता है कि एक आदमी बोल रहा था कि वो स्टूडेंट से पैसे लेकर उनके मार्क्स पढ़वा सकता है तो मैंने उसे बुद्धू मना के फिलिस को कॉल कर दिया पर नैंस यांग उस पर गुसा थी कि तुमने इतना डेंजरस काम क्यों किया वो उसे केक दे कर मनाने लगा था बर डारेक्टर उन दोनों के रुमैंस को देख लेती है फिर कि आंस यां की मॉम को बुलाया जाता है वो जावरें से कहती है देखो स्टुडेंट्स को एक्जाम के टाइम पर पढ़ना चाहिए वो कहता है रॉन परी मैं नैंस यां को डिस्टरब नहीं करूँगा नैंस यां कहती है मॉम आपको के लगता है कि मुझे इतने कम उमर में लव हो गया बट मॉम उसे पकड़के बाहर ले आती है और कहती है तुमें तो पता है ना कि जावरें कितना रिच है अगर वो नहीं पढ़ेगा तब भी उसका काम बन जाएगा पर हम कितने पूर है अकर तुमने स्टड़ी ने की तो तुमें भी मेरी तरह लॉंड्री शॉप चलाने पड़ेगी इसलिए एक्जैम तक जावरें से दूर रहना तो उसे भी ना चाहते हो हाँ करने पड़ती है बट जब उसे पता चलता है कि जावरें की किसे से फायट हो गई तो वो से देखने चाहती है कि वो ठीक तो है बट जावरें की वज़े से नैंसी आंग में अपना स्पेशल एक्जैम मिस कर दिया था तो वो उस पे गुस्ता होता है वो कहती है कोई बात नहीं मैं एंट्रेस से अपने के फेमस कॉलिज में जा सकती हूं बट गुंडें उनके पीछे पढ़ जाते है तो जावरें उसका हाथ पकड़के भागता है और फिर उन गुंडों को पुलिस को पकड़वा देता है क्लास में सब उनकी तारिफ कर रहे थे कि उन्होंने फ्रॉट गैंग को पकड़वा दिया चैंशी यूबाई को बिताती है कि मैं भी फेमस कॉलिज में डिजाइन डिपार्टमेंट लेने वाली हूँ तो वो खुश होता है इंगलिश सर क्लास 7 को पढ़ने के लिए मॉटिवेट कर रहे थे डैलिंग को सिंगिंग का ओफर आया था तो डैलिंग के साथ सब बहुत खुश होते हैं पढ़ते पढ़ते मीली उटकर चली जाती है तो जैंग अपनी बोटल से मीली की बोटल में पानी भग देता है नैंजी यंग जावरन की कोश्चन सॉल्वर करने में हल्प कर रही थी रोने के बाद मीली क्लास में पढ़ने वापस आजाती है सब इतना डिप्रेस्ट थे तो नैंजी यंग सौंग चलाने को कहती है तो जावरन ब्रेक टाइम में उसके कान में एरफल लगा देता है और दोनों सौंग सुन रहे थे और फिर जब डैलिंग वाले इंस्पिरेशनल सौंग प्ले होता है तो वो पूरी क्लास में चला देता है सब हैरान थे सबको लगता है कि इंगलिश सर गुस्ता होंगे बड़ वो तो वहाँ स्पिकर रखे चले जाते है फिरके अजावरन स्पिकर से भी सौंग चला देता है जिसे उनके साथ सब पूरा स्कूल सुन रहा था और सब इंच्वाई भी कर रहे थे प्रिस्पल स्माइल करते हैं इंगलिश सर खुश हो रहे थे पर डारेक्टर को देखकर ढर जाते हैं बर डारेक्टर स्टुडेंट्स को रिवाईब होने के लिए कुछ मिनिट्स का ब्रेक देती है एंट्रस एक्जाइम से पहले इंगलिश सर उन्हें एक्जाइम के लिए और गुडबाई करने आते हैं वो भी पिकाचु बनके ताकि सब रोने के बज़ा हसे जावरान नैंसियंग को घच चोड़ने चाता है तो वो से कुछ कहना चाता था पर बोलने पाता तो नैंसियंग जाने लगती है पर फिर कहती है हम एक्जाइम से एक दिन पहले मिलेंगे नेक्स दे जावरान उसे मिलने जाने वाला था पर मॉम उसे देख लेती है इधर नैंसियंग को मिली मिल चाती है जो एक्जाइम की विचे से टेंशन में थी तो वो कहती है तो बस अपना बेस्ट देना मुझे पूरा विश्वाश है तो एक दिन अच्छी राइटर जुरूर बनेगी और तरी बुक्स भी बहुत फेमस होंगी जावरान नैंसियंग का वेट का रहा था बट वो लेट हो गई थी एंट्रेंस एक्जाम वाले दिन किसी का एक्सिडेंट हो चाता है जिसके कपड़े जावरान से मैच कर रहे थे नैंसियंग उससे देख के आना चाहती थी पर गार्ड उसे एक्जाम हॉल में भीज देता है एक्जाम करते करते नैंसियंग को काफी स्ट्रेस हो रहा था उसे लगता है कि जावरन का एक्सिडेंट हुआ था और वो भीऊश जाती है नेक्स इन में नैंसियंग उठती है तो वो एक कंपनी के डारेक्टर है बट वो इस पर इंप्लॉय को फायर करने के बचाए दूसरा चांस देती है फिर उनकी क्लास की रियूनियन पार्टी थी तभी नैंसियंग और यूबाई वहां आते हैं डारेक्टर को लगता है कि नैंसियंग और यूबाई कपल है बट वो दुनों हंस रहे थे इंग्लिस तर बताते हैं कि जीनियस साइन्टिस्ट और ज्याओ फैशन स्टायलिस्ट है डैलिंग सिंगर और ज्यान पेंटर बन गया लीश्वाई टीचर जैंक फेमस बास्केटर प्लेयर और मिलीक राइडर है यूबाई आउड़ोर डिजाइनर और चैंशी इंडीर डिजाइनर है तब ही वहाँ जावरेन आता है जो पाइलट बन गया था क्योंकि नैंसियंग और जावरेन कपल है इंफेक्ट एक्जैम वाले तिन इंगलिस सरकी कार के आगे कोई आ गया था बट वो तो कोई और था जिसने से हम जावरेन के जैसे कपड़े पहन रखे थे और उसे थोड़ी बहुत चोट लगी थी फिर नैंसियंग को ले जाते हुए जावरेन ही देख लिया था नैंसियंग होश में आते ही जावरेन के बारे में पूछती है और फिर उसे देखते ही हग करके रोने लगती है कि वो ठीक है जावरेन उसे बताता है कि मॉम अब हमसे बेबी माग रही है वो कहती है तुम्हारे साथ कुन बेबी चाहता है वो कहता है सोच तो सही तरह वो हस पढ़ती है और बाकि सब भी हसने लगे थे फिर हम पास्ट में देखते हैं जाओरें जब पाइलेट बन के वापस आ रहा था तो एक टैडी बेर उसके आगे आता है वो उसे मना कर रहा था बट वो टैडी बेर गिर्शा आता है इनफेक्ट वो नैंसी यंग थी जो यह सब मिली की कहने पर कर रही थी ताकि कुछ रुमेंटिक हो सके इनफेक्ट उन दोनों को डेटिंग करते वोगे साफ साल हो गए थे जिसके बीच जूबाई ने चैंशी को प्रपोस किया और उसने उसे सेप्ट भी कर लिया मिली और चैंग का दूसरा बेबी होने वाला था इसलिए वो दोनों भी इक दूसरे को शादी के लिए प्रपोस करते हैं वो दोने इक दूसरे को हां करते हैं तो रिंग पहनाते हैं और फिर इक दूसरे को हक करते हैं इस तरह से इस ट्रामा की हैपई एंडिंग हो जाती है बस थोड़ा से इंतिजार करना फिर मिलेंगे एक न्यू स्टोरी के साथ